सबसे बड़ी प्रॉब्लम बोर्ड के साथ एनडीए की तैयारी कैसे करें, तो आज हम इसी बात को आप लोगों के साथ लेकर आए हैं। एनडीए और बोर्ड दो अलग-अलग एग्जाम हैं और दोनों ही एग्जाम को हमें एक साथ लेके चलना है। दोनों ही एग्जाम में बहुत कम टाइम का गैप है। इन सारी चीजों को कवर करने के लिए आज का ये सेशन आपके लिए बहुत ज्यादा ट्रूथफुल एंड यूजफुल होने वाला है। तो मैं Puneet Dogra, physics Wallah Defence Wallah पे आप सभी का स्वागत करता हूं और आज हम डिस्कस करेंगे कि कैसे एनडीए को बोर्ड के साथ क्रैक किया जा सकता है थोड़ी सी अच्छी तैयारी करके, मतलब कि थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट लगा के। एफर्ट कम लगे और तैयारी ज्यादा, मेहनत हर किसी में करनी पड़ती है, लेकिन उस मेहनत को सही जगह पर यूटिलाइज करके हिट करें तो हमारा एनडीए क्रैक हो सकता है। तो बच्चों चलिए जानते हैं। सबसे पहले एनडीए में मैथ्स का पेपर 300 मार्क्स का होता है, 120 क्वेश्चन का, जनरल एबिलिटी 600 मार्क्स, 150 क्वेश्चन। इनके बारे में मैं बात नहीं करूंगा, अननेसेसरी टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। हम बात करेंगे आज के इस टॉपिक में कॉमन चैप्टर ऐसे कौन से हैं जिन्हें हम अच्छी वेटेज के हिसाब से पढ़ें और आगे बढ़ें, कौन सी बुक्स को हम प्रेफर करें जो हमारी बोर्ड और एनडीए दोनों में कवर होती जाए, Preparation स्ट्रैटेजी हमारी क्या होनी चाहिए और लास्ट 10 ईयर की कट ऑफ, क्योंकि हम कॉमन चैप्टर्स की बात कर रहे हैं पढ़ने के लिए, तो इन कॉमन चैप्टर को पढ़ने के बाद क्या हम लोग कट ऑफ के अंदर लाइक करेंगे भी या नहीं। तो चलिए बिल्कुल समय बर्बाद नहीं करते और कॉमन चैप्टर के बारे में बात करते हैं। ये ट्वेल्थ का एनसीईआरटी के हिसाब से आप लोगों का सिलेबस है। रिलेशन फंक्शन से एनडीए में लगभग 2 से 3 क्वेश्चन आते हैं ट्वेल्थ क्लास में से, ज्यादातर इन्वर्टेबल और फॉग गॉफ पर आता है। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप लोगों ने, अच्छा सबसे पहली बात, एनसीईआरटी में से 20% सिलेबस रिड्यूस हुआ था लास्ट ईयर, वो रिड्यूसिंग सिलेबस भी आपको पढ़ना है, यानी आपके एफर्ट 20% एक्स्ट्रा होने चाहिए, पॉइंट नंबर 1। और 10% एनडीए के और एक्स्ट्रा, यानी 30% एक्स्ट्रा मेहनत करनी है ट्वेल्थ से। और अगर आप इतना काम कर लेते हो तो पक्की बात है आप एनडीए को इजीली क्रैक कर दोगे। बच्चे ये सोचते रहते हैं कि सर जी एक बात बताओ, 30% एफर्ट देने के लिए बोल रहे हो एक्स्ट्रा आप हमें। बच्चों इतना तो करना पड़ेगा, एनडीए का पेपर है, कोई मजाक नहीं है। बच्चे आईआईटी की जो तैयारी करते हैं अपने दिन रात एक कर देते हैं, वो एक अलग तरीके का एग्जाम है, एनडीए एक अलग तरीके का एग्जाम है जिसमें काफी सारे सब्जेक्ट और एसएसबी को साथ में रख के हमें चला जाता है। लेकिन पहली तैयारी आपकी सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज पे होनी चाहिए, वो, वो है रिटर्न। और इस रिटर्न में मैथ्स का पोर्शन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको इन चैप्टर्स में यह भी बताऊंगा कि किन टॉपिक पे ज्यादा ध्यान देना है ताकि पेपर इजीली निकले, टारगेट बिल्कुल सही हो। अर्जुन ने जैसे मछली की आंख पे निशाना मारा था, आपका भी निशाना एनडीए के पेपर पे बिल्कुल सटीक होना चाहिए और वो सटीक करने के लिए आपको इन चैप्टर्स को ध्यान में रख के चलना पड़ेगा विद बुक्स। देखो देखो दो से तीन क्वेश्चन है, मैं तो कह रहा हूं आपने सपोज करो रिलेशन फंक्शन नहीं पढ़ा, मैं ये मान लेता हूं। आईटीएफ की बारी की बात करता हूं, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। बेटा आईटीएफ से भी एनडीए में दो से तीन सवाल आते हैं। मैं कह रहा हूं आपने रिलेशन फंक्शन में से एक भी नहीं करा, कर तो लेते हैं बच्चे, मैं फिर भी इग्नोर कर रहा हूं इस चैप्टर को पहले ही। क्यों कर रहा हूं लास्ट में बात करूंगा इस बारे में। आईटीएफ में दो से तीन क्वेश्चन आते हैं। आईटीएफ और प्रोबेबिलिटी, ये दो ऐसे चैप्टर हैं जिन्हें मैं हमेशा बोलता हूं आपकी आंख बंद करके जो चैप्टर आप पढ़ रहे हैं आईटीएफ और प्रोबेबिलिटी प्योर एनसीईआरटी करो, एक एक क्वेश्चन और जो रिड्यूस हो गया है सिलेबस वो वाले भी एनसीईआरटी का एग्जाम्पल एंड आपको पूरी पूरी एनसीईआरटी और एग्जाम्पल सारे क्वेश्चन करने हैं। अब आप कहेंगे तो सर एक्स्ट्रा क्वेश्चन कुछ ना करें, हम लोग ट्वेल्थ के हिसाब से आर डी शर्मा पढ़ रहे हैं। देखो आर डी शर्मा पढ़ रहे हो वो एक अलग बात है, उस बात को हटा दो। अगर आप सिर्फ एनसीईआरटी दोनों में पढ़ लेते हो तो एक आपका बोर्ड क्लियर हो रहा है, दूसरा आपका आराम से एनडीए का एक एक सवाल क्लियर हो रहा है। बेटा प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चन है कि एनसीईआरटी में एक एक क्वेश्चन ऐसा है जो किसी ना किसी साल में पूछा गया, और प्रोबेबिलिटी में लगभग आठ से दस क्वेश्चन पेपर में आते हैं एनडीए के। तो अगर आप ये दो चैप्टर को एनसीईआरटी में से पढ़ते हो तो आपको ज्यादा बर्डन नहीं पड़ेगा, सिर्फ ट्वेंटी परसेंट रिड्यूसिंग सिलेबस वाला पार्ट आपको एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा, उतना एफर्ट हम कर सकते हैं। Chapter three four matrix determinant sir लगभग आठ से दस क्वेश्चन आएंगे। इसके अंदर एक टॉपिक कटा हुआ है एलिमेंट्री रो ट्रांसफॉर्मेशन मैट्रिसेस में से, उस टॉपिक को आपको करना भी नहीं है, ये बात दिमाग में डाल लो। तो सर इसे पढ़े कहां से? इसके अंदर सबसे पहले तीन बातों को जरूर पढ़ना है। जो छोटे छोटे क्वेश्चन है ना, जैसे एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट की पावर ऑर्डर माइनस वन करके होता है, फिर के ए डिटर्मिनेंट का फॉर्मूला, वो सारे जो फॉर्मूले वाले क्वेश्चन है छोटे मोटे जो होते हैं, जैसे आपसे पूछ लेता है आई प्लस ए का whole cube minus seven A और ए स्क्वायर आई के बराबर है, इस टाइप वाले क्वेश्चन। एडजॉइंट ए की वैल्यू कितनी होगी टू बाई टू में, थ्री बाई थ्री में, एक ये एक क्वेश्चन इस पे जरूर आएगा। दूसरा क्वेश्चन जो आपका छोटे मोटे पे आता है वो होता है इनवर्स पे। इनवर्स में मैट्रिक्स मेथड, मैट्रिक्स मेथड का मतलब है एडजॉइंट पे भी आ सकता है क्योंकि एडजॉइंट की हेल्प से ही इनवर्स निकलता है, और ए इनवर्स निकालने की बहुत बेहतरीन ट्रिक मैंने अपनी शौर्य वन पॉइंट ओ वाले बैच में बताई भी हुई है, बताई हुई है ना, डिटर्मिनेंट में, शौर्य में भी बता रखी है, फाउंडेशन में भी बता रखी है। क्या होता है उससे एक क्वेश्चन पक्का आना है आपके पेपर में, टू बाई टू या थ्री बाई थ्री किसी का भी आ जाएगा, ये डिपेंड करेगा, मतलब एडजॉइंट भी पूछ सकता है, उसमें मैं गारंटी नहीं ले सकता कि एडजॉइंट की हेल्प से इनवर्स निकलता है। लेकिन अगर आप एनसीईआरटी के मेथड से करोगे, यानी सीबीएसई के मेथड से करोगे, तो आपके तोते उड़ जाएंगे, यानी आपको एक मेथड एक्स्ट्रा पढ़ना है इसके अंदर। और यहां पर तीन चार अलग तरीके की स्पेशल टाइप ऑफ मैट्रिक्स है, जैसे कि skew Hermitian, Hermitian, orthogonal matrix, जो आप सीबीएसई में नहीं पढ़ रहे हैं, इनवॉल्यूटरी, इडिपोटेंट, नीलपोटेंट, आपने नाम भी ना सुने हो, ये छोटे छोटे टाइप्स है, कोई ज्यादा बड़ा नहीं है। ये पांचों ऐसे टॉपिक है जो एक पेज में आ जाते हैं, मतलब इतना छोटा टॉपिक है, फॉर्मूले सिंपल सिंपल, कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगता। तो ये सारे जो छोटी छोटी चीजें ये आपको एक्स्ट्रा पढ़ना है। आठ से दस क्वेश्चन आते हैं, आसान चैप्टर है, सारे क्वेश्चन करने लायक होते हैं।
Chapter number five, limit continuity and differentiability. बच्चों इसके अंदर लिमिट से दो से तीन सवाल आते हैं, कंटिन्यूटी से एक सवाल आ सकता है और डिफरेंशिएशन से करने लायक क्वेश्चन होते हैं जो आप क्लियरली कर सकते हो। टोटल मान के चलिए चार से पांच सवाल और दो सवाल ऐसे होंगे जो आपके लिमिट या कंटिन्यूटी से हुए तो आप एल हॉस्पिटल रूल या एल हॉपिटल रूल लगा के आराम से फोड़ सकते हैं। यानी इसमें भी आपको ज्यादा एफर्ट मारने की जरूरत नहीं पड़ी। अभी आपने कौन सी किताब पढ़नी है थर्ड फोर्थ के अंदर, ये बात कर लेते हैं। एनसीईआरटी और previous year question of board. अब बच्चे बोलेंगे सर पीवाईक्यू बोर्ड कौन सा यूज करें? अरे भाई एक बात बताओ, एक किताब का नाम है एबीसी और एक किताब का नाम है एक्सवाईजेड, दोनों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दे रहा है, क्वेश्चन अलग हो जाएंगे? नहीं होंगे ना। तो क्वेश्चन तो कहीं से भी पढ़ लो भाई, चाहे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही तो करना, गूगल से निकाल के ले आओ, कोई फर्क पड़ने वाला है? अक्कल लगाओ अक्कल, जो सस्ता पड़े वो यूज करना। आंसर्स गलत हो सकते हैं लेकिन आप अपने आंसर ठीक रखो, बात खत्म, उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो मेन जो फोकस करें वो क्या करें इसके अंदर, NCERT plus previous year question of CBSE, not NDA. NDA का मैं नाम भी नहीं ले रहा अभी। लिमिट कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी में भी यही करना है, NCERT and previous year question. अगर आप आरडी शर्मा पढ़ रहे हो तो वो एक आपके लिए एक्स्ट्रा एडवांटेज है जो आपको हेल्प करेगा एनडीए में भी। मैं ये नहीं कह रहा कि पढ़ो आरडी या आरएस, बट अगर आप पढ़ रहे हो तो वो एडवांटेज है, अदरवाइज आप दो बुक इनफ है। कुछ बच्चे एनसीईआरटी और एग्जाम्पलर करते हैं, that is also very good. अगर आप चाहते हैं कि एक सेकंड, अगर आप चाहते हैं कि आपका जो टॉपिक है उसके अंदर ज्यादा अच्छा हो तो पहले लीस्ट नंबर पे मैं दूंगा एनसीईआरटी और सीबीएसई को, लेकिन इससे आपका अच्छा हो जाएगा बहुत। उससे थोड़ा सा अच्छा करना है एनसीईआरटी विद एग्जाम्पलर, और अच्छा आरडी शर्मा वगैरह कर सकते हैं, आरएस अग्रवाल, कोई भी एक बुक, ठीक है। AOD application of derivative, sir लगभग लगभग मान के चलो चार से पांच सवाल आपके पेपर में आएंगे ही आएंगे कम से कम। और इसके अंदर से मैक्सिमम मिनिमा का एक सवाल आता है, बच्चे कहेंगे सर मैक्सिमम मिनिमा दो पेज खा जाता है हमारे। अरे बेटा वो थोड़ी आता है, प्रूव करो टेन इनवर्स रूट टू है, प्रूव करो volume of cone is eight by twenty seven, volume of sphere, वो सब नहीं आते। वो छोटे वाले सवाल जो आप छोड़ चुके हो, find absolute maxima, absolute minima, find absolute minimum, जो स्टार्टिंग वाले क्वेश्चन है, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को यूज करके मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू निकालनी होती है, वो वाले क्वेश्चन वो आते हैं। तो ये छोटे छोटे, इसके अंदर भी आप एनसीईआरटी का प्रॉपर प्रयोग करके rate of change, increasing, decreasing, tangent normal और मैक्सिमम मिनिमा को पढ़े। टेंजेंट नॉर्मल सीबीएसई से आउट ऑफ कोर्स हो गया है, लेकिन मैंने पहले ही बोला है जो कट चुका है पोर्शन वो भी आपको करना है। NCERT plus PYQ of board use कर सकते हैं, आरडी शर्मा या आरएस अग्रवाल या मतलब पीवाईक्यू, आरडी शर्मा, एग्जाम्पलर या आरएस, इन सब में से कोई एक बुक यूज करनी है, एक ही को लेके चलना है हर किसी में, आपका ऑटोमेटिकली अच्छा हो जाएगा सारा का सारा हिसाब किताब।
इंटीग्रल्स, इंटीग्रल में एनसीईआरटी में चार सौ छियानवे क्वेश्चन है, तो डेढ़ सौ एक्स्ट्रा क्वेश्चन मान लो, एग्जाम्पल्स को मिला के बता रहा हूँ। इंटीग्रेशन में लगभग लगभग चार सौ छियानवे के आसपास है, सो आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन मान लो, छह सौ क्वेश्चन पढ़ने पड़ते हैं, दस बारह नंबर का सीबीएसई में आता है, पढ़ना तो पड़ेगा। गारंटी है एक क्वेश्चन डेफिनेट इंटीग्रल्स का आएगा, किसी भी साल के पेपर में उठा के देख लो, किसी भी साल के रैंडमली। मन कर रहा है सर दो हज़ार इक्कीस में देखना चाहते देख लो, मन कर रहा है सर दो हज़ार पंद्रह में देखना चाहते देख लो। डेफिनेट इंटीग्रल का मिल रहा होगा। डेफिनेट इंटीग्रल में भी ज्यादातर अस्सी परसेंट केसेस में कौन सा मिल रहा होगा वो सुन लो सर, जिसके अंदर आता है ना ऑड इवन फंक्शन, जिसके अंदर जीरो बन जाता है, या फिर जीरो से टू ए वाला, ये दो सवाल में से एक क्वेश्चन जरूर दिख रहा होगा अस्सी परसेंट केसेस में, लेकिन डेफिनेट इंटीग्रल का जरूर आएगा। यानी एनसीईआरटी की सेवन पॉइंट इलेवन एक्सरसाइज पुरानी किताब के हिसाब से, और जिसने नई किताब इस साल खरीदी है और नया एडिशन है सेवन पॉइंट टेन एक्सरसाइज वो, और विद एक एक question of example of definite integral and एक एक क्वेश्चन आपका मिसलेनियस का। तो इसके अंदर आप नाना करते आराम से एनडीए में छह से आठ क्वेश्चन आते हैं, नाना करते तीन चार के लिए आप अच्छा प्रिपेयर कर सकते हैं खुद को। A O I application of integration halwa chapter है, कुछ ज्यादा दिमाग और चूचा पढ़ने करने की जरूरत है इसके अंदर। पुरानी वाली एनसीईआरटी उठाओ, पूरे क्वेश्चंस कर दो, एक एक क्वेश्चन, अपने आप फंडे क्लियर हो जाएंगे, क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे, ज्यादा मुश्किल है नहीं। कोई एक्स्ट्रा बुक पढ़ने की जरूरत नहीं, प्योर एनसीईआरटी पढ़ जाना, एनडीए भी निकाल दोगे। और किसी भी साल का एनडीए का पेपर खोल के देख लेना और क्वेश्चन कर लेना, क्वेश्चन अलग होगा एनसीईआरटी से, लेकिन फंडे क्लियर है तो कर दोगे, वैल्यू तो अलग हो सकती है ना भाई। जहां टैन एक्स का साइन एक्स का इंटीग्रेशन कर्व यूज हो रहा होगा वहां कॉस यूज कर लिया होगा, जहां पैराबोला बोला होगा वहां पर यूज करवा रहा होगा सर्कल, तो ये सब चीजें होंगी। और जहां सर्कल होगा वहां पैराबोला, तो उल्टी सीधी चीजें यूज करवा देगा, ठीक है। डिफरेंशियल इक्वेशन, एक क्वेश्चन गारंटी के साथ ऑर्डर डिग्री का आएगा। कुछ बच्चों का वीक होता है इंटीग्रेशन, तो बेटा इंटीग्रेशन की विदाउट हेल्प से हम लोग प्रॉपरली होमोजीनियस और इंटीग्रेटिंग फैक्टर के सवाल कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल हो सकते हैं। इसमें से फैमिली ऑफ लाइंस या family of curve out of course है सीबीएसई में, लेकिन एनडीए में एक सवाल आता है, उसे जरूर पढ़ना है। और उसकी अच्छी बात यह है कि प्योर एनसीईआरटी में से ही आ जाता है, कुछ ज्यादा दिमाग का दही नहीं करता। तो इसके अंदर भी एनसीईआरटी और एक्स्ट्रा बुक लेके ही चलनी है। वेक्टर थ्री डी जितना ज्यादा पढ़ोगे उतना ज्यादा बेटर है, आठ से दस सवाल आएंगे। प्लेन का टॉपिक थ्री डी में से कट चुका है, कोप्लानरिटी कट चुका है, ये दो टॉपिक इसमें से कटे हुए हैं। लेकिन मैं आपको बता देता हूं, बोर्ड में एक सवाल जो आपको इस साल देखने को मिलेगा वो है इमेज ऑफ द पॉइंट या foot of perpendicular. Date note कर लो, टाइम नोट कर लो। आपके प्री बोर्ड के अंदर भी एक सवाल आया होगा इससे, फुट ऑफ परपेंडिकुलर या इमेज ऑफ द पॉइंट से, लाइन वाला केस। तो एनडीए के अंदर नहीं कह रहे, गारंटी दे रहा, सीबीएसई में दे रहा हूं अभी। अब बात करता हूं एनडीए में कौन सा आएगा, प्लेन, प्लेन के जो इक्वेशन निकालने वाले उस पर, या फिर आ जाएगा फुट ऑफ परपेंडिकुलर प्लेन वाला, image of the point plane वाला, या फिर आ जाएगा इंटरसेक्शन ऑफ टू प्लेन वाला। ये टॉपिक पे से, या कोप्लानरिटी, ये टॉपिक में से एक क्वेश्चन थ्री डी में देखने को जरूर मिलता है। ये चार पांच अलग अलग क्वेश्चन भी कर लोगे तब भी समझ आ जाते हैं।
लेकिन ये आउट ऑफ कोर्स हो रखा है सीबीएसई में, तो मैंने पहले ही बोला है वो तो आपको पढ़ना पड़ेगा, उसका और कोई ऑल्टरनेट नहीं है, ठीक है। अच्छा, एलपीपी कुछ मत पढ़ो सर, इनइक्वालिटी is LPP. अगर आप ये सारा भी पढ़ लेते हो नाना करते आपके आराम से, देखिए मिनिमम आठ दो दस, दस चार चौदह, चौदह और सात इक्कीस, इक्कीस और ए वाई में से दो मान लो, इक्कीस और दो तेईस, तेईस और इसमें से कम से कम तीन से चार क्वेश्चन आते हैं, तेईस और तीन छब्बीस, छब्बीस और सोलह, सीधे सीधे आपके बयालीस क्वेश्चन मिनिमम प्रिपेयर हो रहे हैं, फोर्टी टू प्लस क्वेश्चन। और मैं ये कहता हूं कि जो बच्चा अड़तालीस प्लस क्वेश्चन करके आ जाता है करेक्ट, उसका एनडीए का पेपर निकल जाता है। बोर्ड के पेपर लगभग ट्वेल्थ क्लास के दस तारीख को खत्म हो रहे हैं, तो बेटा उसके बाद अपने पास आराम से बीस दिन है, बीस मान लो, जो दो चार दिन ऊपर है वो मैंने मान लिया होली में चले गए, बर्थडे पार्टी ये पार्टी वो पार्टी में चले गए, बोर्ड का एक दिन रिलैक्स करने में चले गए, इसमें चले गए। तो बीस दिन के अंदर अगर आप मोटे मोटे, ज्यादा नहीं, एक स्टैट्स पढ़ जाओ सर, तीन लेक्चर के अंदर आठ से दस क्वेश्चन खत्म होते हैं। एक ट्रिगो पकड़ लो, ये उन आठ से दस दिनों में सर दस से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, कम से कम है, ये मिनिमम है, कुछ ज्यादा नहीं बोल रहा। सेट पकड़ लो, आसान चैप्टर है सर, दो से तीन सवाल और करने वाले। लॉग पकड़ लो, दो से तीन सवाल। बाइनरी पकड़ लो, एक से दो सवाल। मतलब ऐसे चैप्टरों के नाम लिखवा लिखवा रहा हूं जो बिल्कुल नील चैप्टर है, जिनमें कम टाइम देकर ज्यादा मार्क्स खींच सकते हो। ये सारे चैप्टर आप आराम से बीस दिन में कवर कर सकते हो। और इनके अंदर क्या लगाओगे, previous year question of NDA ten year का। उसके बाद देखो आपकी प्रिपरेशन ये बयालीस से सीधी सीधी बासठ प्लस पे पहुंच जाएगी। और बासठ प्लस में से अगर आप अड़तालीस क्वेश्चन ठीक कर आए तो एनडीए का मैथ्स क्लियर करने से आपको कोई नहीं रोक सकता। ये सच है। क्यों नहीं रोक सकता? किताब के बारे में मैंने बता दिया कि आप लोग पीवाईक्यू यूज कीजिए अभी स्टार्टिंग में, सीबीएसई वाली। जब बीस दिन बचे तो पीवाईक्यू यूज कीजिए एनडीए की, क्योंकि सीबीएसई आपका खत्म हो जाएगा, ठीक है। क्यों नहीं रोक सकता? क्योंकि आपके पास मैं पहले कट ऑफ बता रहा हूं, फिर प्रिपरेशन स्ट्रेटजी पे आऊंगा, क्योंकि आज तक जो मिनिमम क्वालिफाइंग कट ऑफ गई है वो पच्चीस परसेंट गई है, और मैं तो आपको अड़तालीस क्वेश्चन बोल रहा हूं, that means forty percent. और आज तक जो कट ऑफ गई है मेरिट में वो लगभग लगभग रिटर्न एग्जाम की दोनों में मिला के नौ सौ में से इतने नंबर की है, तीन सौ पचपन, तीन सौ छियालीस, तीन सौ बयालीस, तीन सौ पच्चीस, तीन सौ अड़तीस, दो सौ अट्ठावन, तीन सौ बयालीस और दो सौ उनतीस। This was the minimum percentage of written exam. यानी जो बच्चा मिनिमम मैथ्स में पच्चीस परसेंट ले आया है और मैथ्स और जीएटी में मिला के चालीस परसेंट लाया है, कम से कम चालीस के आसपास, तो उसकी लास्ट रैंक जरूर होगी, उसका नाम एनडीए के पर्चे में जरूर लिखा हुआ होगा।
ये बात याद रख लो। तो इसका मतलब अगर आप 40 परसेंट तक की Preparation कर लेते हैं, ठीक है, अगर आप 40 परसेंट की Preparation कर लेते हैं, कम से कम है ये, तो आप एनडीए के पर्चे में नाम दर्ज करा लोगे। और मैं तो कह रहा हूं बासठ प्लस पढ़ के जा रहे हो आप, आराम से क्लियर कर जाओगे मैथ्स के क्वेश्चन। और मुझे पता है कि 20 दिन में कोई भी बच्चा ये चार चैप्टर नहीं पढ़ने वाला, बहुत कुछ एक्स्ट्रा पढ़ सकता है 20 दिन में अगर चाहे तो। मैं तो फिर भी चार छोटे छोटे चैप्टर बोल रहा हूं, जिनमें से तीन ऐसे चैप्टर हैं जो एक दिन में खत्म होते हैं। इन दोनों चैप्टर को ये मान लो कि भाई दस आठ दिन दे दिए, आठ और दो इनको दे दिए, दस दिन खत्म। दस दिन में और भी बढ़िया चैप्टर पढ़े जा सकते हैं, complex, permutation, binomial, straight line, आठ से दस क्वेश्चन आते हैं सीधे सीधे स्ट्रेट लाइन में से। सोचो तो उनको पढ़ लोगे तो और मजबूती करोगे, मतलब रैंक की तरफ बढ़ोगे। पहले अपने आप को नींव बनाओ। भाई साहब विराट कोहली को पचास ओवर के मैच में खेलते हुए देखा है, क्या करते हैं भाई साहब? अच्छे बैट्समैन का ज्यादातर यही गेम है। क्या करेंगे, अट्ठाईस तीस बॉलों में लगभग पंद्रह रन, बीस रन, बाईस रन, और सेंचुरी हो रही है पचासी बॉलों में। कैसे, कौन सी जादुई शक्तियों का इस्तेमाल कर लिया भाई? भाई उन्होंने पहले अपनी नींव बनाई, उन्होंने बॉलर को चेक कर लिया, कौन सा बॉलर कैसी बॉल डाल रहा है, पिच कैसी है, यही आपको करना है। कौन सा बॉलर मतलब किस प्रकार के क्वेश्चन आ रहे हैं, पिच का मतलब कैसी प्रैक्टिस आप कर रहे हो, कॉन्फिडेंस आपका एक बार बढ़ जाएगा तो फिर उसके बाद हम चौके छक्के लगा लेंगे, बाकी चैप्टर में दिक्कत नहीं आएगी, और फिर रैंक के पास भी पहुंच जाएंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो ये दिमाग का गेम है एनडीए यूपीएससी में हमेशा बोलता हूं, मेहनत का गेम नहीं है, it is a game of smart work and hard work, not only of hard work. ये स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क दोनों का गेम है। अब Preparation स्ट्रैटेजी की बात करते हैं। जो बच्चे सबसे बड़ी गलती करते हैं वो करते हैं, सर हम छह घंटे पढ़ते हैं, हम सात घंटे पढ़ते हैं, हम आठ घंटे। बिल्कुल नहीं पढ़ना सर। आप कहोगे फिर बारह घंटे पढ़ना है। अब किसने बोला भाई? क्वेश्चन के हिसाब से पढ़ना है कि सर जी मान लो मैं आईटीएफ पढ़ रहा हूं, आईटीएफ के अंदर एनसीईआरटी में अस्सी क्वेश्चन है, आज जब तक नहीं उठूंगा जब तक पचास नहीं हो जाते। ये छोटे छोटे टारगेट बनाओ और इन्हें अचीव करो। पचास खत्म हो जाए मेरे आधे घंटे में, आधे घंटे में उठ जाऊंगा, एक घंटे में, एक घंटे में, चार घंटे में होगा, चार घंटे में उठूंगा। ऐसा अपना टारगेट बनाओगे तब आगे बढ़ोगे। भाई साहब घंटों के हिसाब से पढ़ाई नहीं होती, क्योंकि जब हम पढ़ने बैठते हैं ना कॉपी को लेकर, आधों का दिमाग यूएस से पहुंचा होता है और आधे पाकिस्तानी बंदों को मार रहे होते हैं कि हम एनडीए में सेलेक्ट हो गए, हाथों से पेल रहे हैं हम बच्चों को, ओ क्या नाम है उनको, आ, पाकिस्तान के बंदों को। होता है कि नहीं होता? गलत तो नहीं कह रहा भाई, होता है ना। फिर वो आधे से आधा तो अपने आप को वो समझ लेते हैं, मैं पैरा में जाऊंगा, मैं मार्कोस में जाऊंगा, मैं गरुड़ में जाऊंगा। अरे भाई पहले एनडीए में चले जा, उसके बाद चला जाइए, दिमाग वहां पहुंचा होता है। तो भाई साहब वहां से खींच के लाने का तरीका क्या है? और ऐसे ही छह घंटे बीत जाते हैं और फिर कहते हैं सर हम छह घंटे पढ़ाई करते हैं। बेटा वो छह घंटे नहीं, छह मिनट पढ़ाई नहीं हुई तेरी। वो कैसी पढ़ाई करनी है? क्वेश्चन लगाने हैं, क्वेश्चन की स्ट्रैटेजी बनानी है, चैप्टर की स्ट्रैटेजी बनानी है। भाई तीन दिन में चैप्टर कंप्लीट करना है, तीन सौ क्वेश्चन है, हिसाब लगा लिया, तीन सौ क्वेश्चन है, सौ क्वेश्चन पर डे, सीधा खत्म, टेंशन वैली है। अर्जन वैली ने पैर जोड़ के गंडासी मारी, यही था ना, ऐसे ही मारना है तुम्हें भी क्वेश्चन को, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से मारो, कोई दिक्कत नहीं है, सारा काम फोड़ के करो आगे। सिर्फ याद रखना कि अगर इस स्ट्रैटेजी को फॉलो कर लेते हो ना, इस बात की मेरी गारंटी है, गारंटी है मेरी कि आराम से पेपर को निकाल दोगे, किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी। छोटे छोटे पॉइंट्स में ही सक्सेस छुपी हुई है। लगाओ, आगे बढ़ो, भगवान करे एनडीए में सिलेक्शन हो तुम्हारा। तहे दिल से Defence Wallah, physics wallah यही चाहता है, और मैं पुनीत डोगरा, मैं भी यही चाहता हूं। तो मिलते हैं आप लोगों से अपनी क्लासेस में। Bye bye, see you, tata, good night, शब्बा शुभ रात्रि, सायोनारा, टिंग टोंग, जय हिंद, जय भारत।